तो सबसे पहले जानते हैं पीएनजी फाइल क्या होती है। डॉट पीएनजी वो फाइल होती है जिसमें कोई बैकग्राउंड नहीं होता है, ऐसी इमेज को हम डॉट पीएनजी फाइल कहते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह की इमेज डाउनलोड करने के लिए आप इस वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, P N G dot E I M G पे आप जा सकते हैं, ठीक है ना। तो इस पे आप फ्री के डॉट पीएनजी फाइल आप डाउनलोड कर सकते हैं इमेज। तो जैसा कि मैं आपको डाउनलोड करके बता रहा हूँ, ठीक है ना। अगर आप खुद का, खुद की इमेज का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं, उसे डॉट पीएनजी फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए रिमूव डॉट बी जी एक वेबसाइट है, उस पर आप जा सकते हैं। एक बार मैं फिर से दोहरा देता हूँ, रिमूव डॉट बी जी। उस साइट पे जाके सिर्फ आपको करना है अपनी फ़ोटो को अपलोड, उसके बाद डॉट पी एन जी में कन्वर्ट कर देगी वो वेबसाइट। उसके बाद फ़ोटो को आपको सिर्फ डाउनलोड कर लेना है, ठीक है ना। मैंने डाउनलोड कर रखा है कन्वर्ट करके, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है ना। तो इसे मैं डाउनलोड कर लेता हूँ dot P N G I M G dot com से। इसे हम व्हाट्सएप में ऐड कर लेंगे, ठीक है ना। ऐड करने के लिए सबसे पहले व्हाट्सएप स्टिकर्स में जाएंगे, ठीक है ना। एक एप्लीकेशन है personal stickers फॉर व्हाट्सएप, ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ वो इमेज आ जाएगी। उसके बाद राइट क्लिक करके राइट मतलब सेलेक्ट कर लेंगे आप, उसके बाद उसमें ऐड कर लेंगे, ठीक है ना। उस तरह से आपके व्हाट्सएप में वो dot P N G image add हो जाएगी। उसके बाद आप वो किसी को भी सेंड कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैंने 2019 एक डॉट पीएनजी फाइल थी इमेज, उसे मैं सेंड कर दिया हूँ, ठीक है ना। इस तरह से आप भी कर सकते हैं। देखिए मैंने ये इमेज रिमूव डॉट बी जी से बैकग्राउंड निकाल दिया था, उसके बाद ऐड कर लिया है, ठीक है ना। उसके बाद अब मैं सेंड कर दे रहा हूँ, देखिए कोई बैकग्राउंड नहीं है।